दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की पहली खबर, पटना पहुंचे लालू, राबड़ी आवास में रोके जाने से नाराज हुए तेज प्रताप, कहा जगदानंद के रहते राजद से मेरा कोई नाता नहीं, जल्द लूंगा बड़ा फैसला। जी हां, लालू यादव के पटना आने के बाद राजद के अंदर मचा घमासान खत्म नहीं हो सका है। परिवार के अंदर चल रहा विवाद उस वक्त और गहरा गया जब पटना एयरपोर्ट से लालू के साथ आए तेज प्रताप को राबड़ी आवास में प्रवेश की इजाजत नहीं दी गई। तेज प्रताप राबड़ी आवास के गेट से लौट गए और ऐलान कर दिया कि जब तक प्रदेश अध्यक्ष जगदानंद सिंह को पार्टी से नहीं निकालेंगे तब तक हमारा राजद से कोई मतलब नहीं है। तेज प्रताप यादव ने जगदानंद सिंह पर आरोप लगाया कि पटना एयरपोर्ट पर उन्होंने हमें धक्का देकर बाहर जाने को कहा। राजद छात्र व युवा राजद के गुंडों के द्वारा भी हमें धकेला गया। साथ ही तेज प्रताप यादव ने आरोप लगाया कि जगदानंद सिंह और संजय यादव नहीं चाहते कि हम लोग एक साथ रहे। अगली बड़ी खबर, उपचुनाव में नीतीश लालू का मुकाबला, 25-26 को नीतीश, 26-27 अक्टूबर को लालू करेंगे प्रचार, सभा की भीड़ तय करेगी परिणाम। जी हां, आरजेडी सुप्रीमो लालू यादव और सीएम नीतीश कुमार का असली मुकाबला अगले दो दिनों में होने वाला है। मुकाबले की तारीख तय हो गई है। सीएम नीतीश कुमार 25 और 26 अक्टूबर को तारापुर और कुशेश्वर स्थान में चुनाव प्रचार करने वाले हैं। वहीं कल दिल्ली से पटना पहुंचे लालू यादव भी 26 और 27 अक्टूबर को दोनों विधानसभाओं को उपचुनाव के लिए प्रचार करेंगे। सियासी हलके में चर्चा है कि इनकी सभाओं की भीड़ चुनाव परिणाम की दिशा तय करेगी। अगली बड़ी खबर, लालू ने कांग्रेस को बताई औकात, बोले हारने के लिए गठबंधन में सीट नहीं देते, भक्त चरण दास पर भी बरसे। जी हां, बिहार विधानसभा उपचुनाव में अकेले लड़ने का फैसला तेजस्वी यादव ने लिया था। कांग्रेस की परवाह किए बगैर तेजस्वी यादव ने दोनों सीटों पर अपने उम्मीदवार की घोषणा कर दी थी। अब लालू यादव ने भी तेजस्वी के इस फैसले पर मुहर लगा दी है। आरजेडी लालू प्रसाद यादव पटना पहुंचने के पहले ही कांग्रेस को औकात बता दी है। पटना पहुंचने से पहले जब लालू यादव से पूछा गया कि बिहार उपचुनाव में गठबंधन खत्म हो गया है, तो उन्होंने कहा कि गठबंधन क्या होता है, गठबंधन हारने के लिए नहीं होता है, हम हारने के लिए दोनों सीट कांग्रेस को नहीं दे सकते थे। यह पूछे जाने पर भी क्या भक्त चरण दास लगातार यह कह रहे थे कि आरजेडी बीजेपी के लिए काम कर रही है। इस सवाल पर लालू यादव ने कहा कि भक्त चरण दास भक्त है। लालू के इस तेवर के साथ यह स्पष्ट हो गया कि बिहार में अब आरजेडी को ज्यादा तवज्जो देने के मूड में नहीं है।
दूसरी तरफ कांग्रेस ने लालू को बताया सेंसलेस, दलितों को अपमानित करने का आरोप। प्रवक्ता बोले बीमारी के कारण कुछ समझ नहीं रहे हैं आरजेडी सुप्रीमो। जी हां, बिहार विधानसभा उपचुनाव को लेकर आरजेडी और कांग्रेस पार्टी एक दूसरे के सामने खड़ा हो गई है। दोनों पार्टियां अलग अलग मुहाने पर खड़ा होकर एक दूसरे के ऊपर तवातोड़ हमला बोल रही है। कांग्रेस पार्टी के बिहार प्रभारी भक्त चरण दास को लेकर दिए गए बयान के बाद राजद सुप्रीमो पर चौतरफा हमला किया जा रहा है। कांग्रेस ने बड़ा बयान देते हुए यह कह दिया कि वे बीमारी के कारण लालू को कुछ समझ में नहीं आ रहा है। भक्त चरण दास को लेकर दिए गए बयान के बाद राजद सुप्रीमो को कांग्रेस पार्टी करारा जवाब दे रही है। लालू के ऊपर एक दलित नेता को अपमानित करने का आरोप भी लगाया जा रहा है। कांग्रेस प्रवक्ता राजेश राठौर ने कहा कि लालू प्रसाद यादव खुद को वंचित दलितों और शोषितों के नेता कहते हैं, लेकिन भक्त चरण दास जैसे दलित नेता को लेकर जो उन्होंने अपशब्द कहा है वह निंदनीय है। अगर उन्होंने जानबूझकर इस बात को बोला है तो जनता के सामने वह माफी मांगे। अगली बड़ी खबर, बिहार में वैक्सीन नहीं लेने वालों का बंद होगा राशन, कानूनी कार्रवाई भी होगी, डीएम का फरमान जारी। जी हाँ, बिहार में कोरोना टीकाकरण अभियान जोरों शोरों से चल रहा है। लोगों से वैक्सीन लेने की अपील की जा रही है, लेकिन इसी बीच एक अजीबो गरीबो मामला सामने आया है। डीएम ने एक फरमान जारी किया है जिसके मुताबिक कोरोना टीका नहीं लगवाने वालों को राशन बंद किया जाएगा। इतना ही नहीं, कोरोना जांच नहीं करवाने वालों पर कानूनी कार्रवाई करने के बाद भी की गई है। जिला अधिकारी के इस फरमान के बाद से गया जिले में हड़कंप मच गया है। मामला गया जिले का है, जहां डीएम अभिषेक सिंह ने वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी बीडीओ, सभी प्रभारी चिकित्सा पदाधिकारी, एसडीओ, बीओ, बीपीओ, जीविका, सीडीपीओ के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से बैठक की थी। बैठक में डीएम ने कहा कि जिन लोगों ने अब तक कोरोना का टीका नहीं लिया है उन्हें एक नवंबर से पीडीएस से राशन नहीं मिलेगा। अगली बड़ी खबर, बिहार के अस्पतालों में ओपीडी का समय बढ़ा, अब शाम चार बजे तक होगा इलाज। जी हां, बिहार के सरकारी अस्पतालों में इलाज करने वालों के लिए एक अच्छी खबर है। बिहार सरकार ने राज्य के सरकारी अस्पतालों में ओपीडी का टाइम टेबल बढ़ा दिया है। राज्य में सुबह नौ बजे से चार बजे तक अस्पतालों में टेलीमेडिसिन ओपीडी संचालित होगी। इसके माध्यम से डॉक्टर मरीजों को चिकित्सा सलाह देंगे। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि इस संजीवनी टेलीमेडिसिन सेवा का विस्तार किया जा रहा है। अब इस संजीवनी डॉट इन व ई संजीवनी ओपीडी की सेवाएं सप्ताह में छह दिन उपलब्ध रहेगी। विभाग के नए फैसले के मुताबिक अब इन दोनों माध्यम से सेवाएं सोमवार से शनिवार तक चलेगी। सेवा की कार्यविधि सुबह नौ बजे से बढ़ाकर चार बजे कर दी गई है, जबकि पहले दो बजे तक यह सेवाएं मिल रही थी।
अगली बड़ी खबर, पटना जंक्शन पहुँचने के लिए बनेगा अंडरग्राउंड रास्ता, यात्रियों को मिलेगी जाम से मुक्ति। जी हाँ, ट्रेन पकड़ने के लिए पटना जंक्शन पहुँचने वाले लोगों को जाम से मुक्ति के लिए अंडरग्राउंड रास्ता बनेगा। बुद्ध स्मृति मल्टी पार्किंग से पटना जंक्शन तक अंडरग्राउंड रास्ता तैयार होगा। बिहार राज्य पुल निर्माण निगम की देखरेख में इसका निर्माण होना है। जानकारों के अनुसार इसके निर्माण के लिए टेंडर की प्रक्रिया शुरू हो गई है। छठ पूजा के बाद निगम बोर्ड की होने वाली बैठक में टेंडर प्रोसेस पर निर्णय लिए जाने की संभावना है। अगली बड़ी खबर, राज्य में 28 अक्टूबर और 7 नवंबर को विशेष अभियान, ऐसे देंगे कोरोना को मात। जी हाँ, राज्य के सभी लोगों को तेजी से कोरोना टीका देने को लेकर 28 अक्टूबर और 7 नवंबर को फिर विशेष अभियान चलेगा। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने टीकाकरण के इस अभियान की पूरी तैयारी रखने का निर्देश दिया है। पदाधिकारियों को कहा गया है कि डोर टू डोर सर्वे के दौरान चिन्हित किए गए बचे हुए लोगों का टीकाकरण तेजी से कराए, साथ ही एक बार फिर से सर्वे करा ले ताकि कोई भी व्यक्ति कोरोना टीका लेने से वंचित न रहे। अगली बड़ी खबर, बिहार में पिछले 24 घंटे में मिले चार नए कोरोना संक्रमित। जी हाँ, बिहार में पिछले 24 घंटे में कोरोना के चार नए संक्रमित मरीज मिले हैं। इनमें सर्वाधिक पटना में तीन मरीज मिले हैं, जबकि एक संक्रमित बेगूसराय में मिला है। शेष अन्य 36 जिलों में नए संक्रमितों की पहचान नहीं हुई है। पिछले 24 घंटे में राज्य में एक लाख अड़तालीस हजार चार सौ तिहत्तर सैंपल की कोरोना जांच की गई और संक्रमण दर शून्य रही। साथ ही आपको बता दें कि राज्य में कोरोना के सैंतीस सक्रिय मरीज इलाजरत है। इनमें सर्वाधिक सोलह सक्रिय मरीज पटना में है। खबर, बिहार में दिवाली पर नहीं होगी आतिशबाजी, बिहार के इन जिलों में पटाखा बिक्री पर रोक, एनजीटी का आदेश। जी हाँ, पिछले साल नवंबर माह में बिहार के चार शहरों में प्रदूषण की अत्यधिक मात्रा के कारण उन्हें अटेनमेंट टाउन की श्रेणी में रखा गया है। इन चार शहरों में पटाखा बिक्री पर पूरी तरह से रोक लगा दी गई है। इन शहरों में मुजफ्फरपुर, पटना, गया व हाजीपुर शामिल है। नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल यानी कि एनजीटी ने यह आदेश जारी किया है। इसके आलोक में बिहार राज्य प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने सभी डीएम व एसपी को पत्र लिखकर निर्देश दिया है। अधिकारियों को दिए गए निर्देश में कहा गया कि पिछली दीपावली के समय इन शहरों के वायु प्रदूषण स्तर का अध्ययन किया गया था। इसमें पाया गया कि दीपावली के समय हवा में पीएम दस, PM two point five, SO two, NO two के अलावा हानिकारक धातुओं की मात्रा एकदम से बढ़ जाती है। इनमें आर्सेनिक, लेड, निकेल आदि प्रमुख है। इनकी मात्रा हवा में इतनी अधिक हो जाती है कि हवा मानक के अलावा सभी प्राणियों के लिए घातक हो जाता है। अगली बड़ी खबर, बिहार के बेटियों को सेल्फ डिफेंस के लिए तैयार करने का प्लान, पाँच लाख स्कूली छात्राओं को दी जाएगी कराटे की ट्रेनिंग। जी हाँ, बिहार की बेटियाँ अब आत्मनिर्भर बने, हर मुकाबले करने को तैयार हो, इसके लिए पाँच लाख चौंतीस हजार स्कूली बेटियों को कराटे का प्रशिक्षण दिया जाएगा। इसके लिए प्रदेश भर के एक हजार अड़सठ बालिका स्कूलों का चयन किया गया है। बिहार शिक्षा परियोजना परिषद की माने तो प्रदेश भर के पाँच ब्लॉक के दो दो स्कूलों में कराटे का प्रशिक्षण दिया जाएगा। हर ब्लॉक में उन स्कूलों का चयन किया गया है जहां पर सबसे अधिक छात्राएं नामांकित है। छठ की छुट्टी के बाद ट्रेनिंग शुरू की जाएगी। बेटियों को आत्मनिर्भर बनाने के लिए स्कूली छात्राओं को कराटे का प्रशिक्षण उनकी स्कूल में ही दिया जाएगा। इसमें नौवीं से बारहवीं तक की छात्राओं को शामिल किया गया है। अगली बड़ी खबर, बिहार में अब वाहनों का फिटनेस फेल होने पर पचास रुपये प्रतिदिन जुर्माना, सरकार ने वापस ली कोविड के दौरान मिल रही छूट। जी हाँ, राज्य में वाहनों का फिटनेस होने पर पचास रुपये प्रतिदिन जुर्माना लगेगा। परिवहन विभाग ने कोविड के दौरान फिटनेस पर जुर्माने की राशि में छूट दी थी। फिटनेस फेल होने वाले दो पहिया व तीन पहिया वाहनों में दस रुपया, व्यावसायिक ट्रैक्टर से पंद्रह रुपये, छोटे चार पहिया वाहनों से तीस रुपये और भारी व्यावसायिक वाहनों से तीस रुपये जुर्माना लिया जा रहा था। इसकी समय सीमा तीस सितंबर थी, यानी कोविड के दौरान वाहन मालिकों को दी जाने वाली छूट को सरकार ने वापस ले लिया है। अब फिटनेस फेल होने पर पहले की तरह पचास रुपये प्रतिदिन के हिसाब से जुर्माना लगेगा। इससे बचने के लिए फिटनेस प्रमाण पत्र की वैधता समाप्त होने से पहले रिन्यूअल के लिए तत्काल आवेदन देना होगा। इसके साथ ही फिटनेस शुल्क की राशि जमा कर चालान कटानी होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में महापर्व छठ को लेकर तैयारी शुरू, 1400 नदी घाट और 3000 तालाब तैयार करेगी सरकार। जी हाँ, दुर्गा पूजा खत्म होने के साथ ही नगर विकास एवं आवास विभाग ने छठ महापर्व को लेकर तैयारी शुरू कर दी है। करीब 1400 नदी घाट व 3000 तालाबों को छठ से हफ्ते भर पहले ही तैयार कर लिया जाएगा। नवंबर के दूसरे हफ्ते में ही महापर्व को देखते हुए विभाग ने सभी नगर निकायों को दीपावली तक गंगा घाट तैयार करने का निर्देश दिया है। इसके साथ ही स्थानीय तालाब व पोखरी को भी अच्छे से साफ सफाई कराई जाएगी। अगली बड़ी खबर, बिहार के सभी जिलों में खुलेगा ओबीसी कन्या आवासीय plus two school, smart class, modern lab, library और जिम की भी होगी व्यवस्था। जी हाँ, बिहार में ओबीसी वर्ग की लड़कियों को बेहतर शिक्षा मुहैया कराने के लिए सरकार ने बड़ा फैसला लिया है। सरकार राज्य के सभी जिलों में ओबीसी कन्या आवासीय प्लस टू स्कूल खोलने जा रही है। यह स्कूल ग्यारहवीं और बारहवीं कक्षा के होंगे। इन स्कूलों में ओबीसी वर्ग की लड़कियों को पढ़ाई के लिए न सिर्फ बेहतर सुविधाएं उपलब्ध कराई जाएगी, बल्कि प्रत्येक विद्यालय में smart class, modern lab, library और जिम की व्यवस्था होगी। कंप्यूटर लैब की स्थापना होगी और वाईफाई सुविधा भी दी जाएगी। आपको बता दें कि हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार द्वारा दिए गए निर्देश पर अमल करते हुए पिछड़ा और अति पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग ने डीपीआर पावर प्रेजेंटेशन तैयार किया है। इसका प्रेजेंटेशन शीघ्र ही मुख्यमंत्री के समक्ष किया जाएगा। पावर प्रेजेंटेशन से पहले डीपीआर पर अगले सप्ताह विभागीय समीक्षा होगी। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार अड़तीस ओबीसी कन्या प्लस टू विद्यालय की स्थापना होने पर आने वाले खर्च का आकलन तकरीबन एक सौ चौदह करोड़ सैंतीस लाख रुपए है। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि लालू यादव और नीतीश कुमार की सभा में सबसे ज़्यादा किस किस सभा में लोग इकट्ठा होंगे? इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं।